Hello friends, welcome to my great Indian kitchen. यहाँ मिलती है आपको सिंपल और स्वादिष्ट रेसिपीज़ जिनको आप आसानी से बना सकते हैं। आज हमने बनाए हैं ये mooli ka paratha. ये बहुत डिलीशियस और टेस्टी होते हैं, सर्दियाँ आने वाली है और लगभग सभी के फेवरेट होते हैं। तो इनको बनाना मुश्किल नहीं है, पर जिनको नहीं आते हों उनके लिए है ये रेसिपी। तो आप प्लीज़ रेसिपी देखिए, पसंद कीजिए, पसंद आने पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए कितने मस्त से पराठे बने हैं। मैं इसको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल मूली से भरे हुए पराठे हैं, ये बहुत टेस्टी हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। तो चलिए बनाते हैं हम मूली के स्वादिष्ट से पराठे।
फ्रेंड्स, हमने एक कप आटा ले लिया है, उसमें ये आधा चम्मच नमक डालेंगे, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। उसमें ये एक चम्मच हमने ऑयल डाला, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे बहुत अच्छे से, जैसे आप वीडियो में देख रहे हो। अब हम पानी की सहायता से इसका मुलायम डो लगाएँगे, मुलायम सा आटा गूंदेंगे पानी से। और ये देखिए इतना मुलायम, बिल्कुल रोटी जैसा गूंदना है। <clears throat> उसके बाद हमने दो मूली ली है और दो मूली को इस तरह से काट कर और पील कर लेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। उसके बाद हमने ये कद्दूकस लिया है और इसका जो मीडियम वाला है उस मीडियम वाले से कद्दूकस करेंगे, क्योंकि मोटे वाले से तो ज़्यादा मोटे लच्छे आते हैं। और अब हम कद्दूकस करने के बाद इसके पानी को इस तरह से निचोड़ लेंगे। फ्रेंड्स, काफ़ी टाइट टाइट निचोड़ना आप, उसमें पानी ना रहे, नहीं तो भरते टाइम हमें परेशानी होएगी। और ये देखिए दो मूली में इतना सारा पानी निकला है। अब हमने हरा धनिया, अदरक और हरी मिर्ची लिए, इसको डाल देंगे। मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हो। मैंने एक हरी मिर्च डाली है। अब इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें मूली में, ताकि ये हरी मिर्च, अदरक और हरा धनिया अच्छे से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, हरा धनिया ज़रूर डालना, बहुत टेस्टी लगता है। आधा चम्मच लाल मिर्च लिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है और अजवाइन थोड़ी सी ली है। इसको हाथ से ऐसे क्रश करके डाल देंगे, इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। आधा चम्मच नमक लिया है, नमक अपने स्वाद के अनुसार लीजिए। और इसको ऐसे फोक की सहायता से मिक्स कर देंगे ताकि सारे में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, फिलिंग तैयार है। अब हमने आटे में से लोई ली है। जब जितनी हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी सी मोटी लेंगे, क्योंकि हमें इसकी दो लेयर्स बनानी होगी।
फिलिंग भरने के बाद एक ऊपर हो जाती है, एक नीचे बीच में फिलिंग होती है। तो थोड़ी सी जो हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी सी मोटी और इस तरह से हम उसको फिल करके बेल लेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इसको कोट कर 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 अच्छे से बेल लेंगे। और फ्रेंड्स थोड़ा बहुत अगर निकलता है तो ये कोई बड़ा इशू नहीं है। और एक तवा गरम हो गया था, अब इस पर हम अपने मूली के परांठे को डाल देंगे। और ऑयल या घी की सहायता से, ऑयल या घी की सहायता से इसको पलट पलट कर कर सेकेंगे। एक साइड सेकने के बाद दूसरी तरफ़ पलट देंगे और फिर ऑयल लगा देंगे फ्रेंड्स। और देखिए फ्रेंड्स, इसको पलट पलट कर सेकेंगे करारा होने तक। और फ्रेंड्स, जो हमने शुरू में आटा गूँथते टाइम ऑयल डाला था, उससे, उसके कारण ये बहुत खस्ता बनते हैं। तो परांठे बनाएँ तो एक चम्मच ऑयल ज़रूर डालें और उसको अच्छे से सारे आटे में मिक्स करें। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने करारे करारे पराठे बने हैं। मज़ेदार से पराठे, आप इनको ज़रूर बनाइए, सर्दियों में बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सर्दियों में इन पराठों का अपना ही मज़ा है तो ज़रूर बनाइए।